नमस्कार, उद्देश अकेडमी के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम लोग प्रशनावली 3.2 करेंगे तो आएए सुरू करते हैं तो 3.2 में पहले प्रशन का पहला भाग है देखें पहले प्रशन में लिखा है निम्न समस्याओं में रहखिक समिकर्णों के युग्म बनाई और उनके ग्राफ्य विधी से हल ग्यात कीजिए ठीना पहले समिकर्ण बनाना है फिर उसका ग्राफ्व से हल ग्यात करना है देखें पहला लिखा है क्लास 10 के 10 विद्यार्थियों ने एक गडित की पहली प्रतियोगिता में भाग लिया, यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक हो, तो प्रतियोगिता में भाग लिये गए लड़कों और लड़कियों की संख्या ग्यात कीजिए, ठे हैं तो क्लास 10 की विद्यारती हैं इसमें देखें कुल दस विद्यारती हैं और उसमें और एक condition दिया हुआ है लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है तो इसको हल करते हैं देखें प्रस्ट नमर एक में का पहला भाग देखें माना, लड़कियों की संख्या, एक्स, एवं लड़कों की संख्या, लड़कों की संख्या, वाई, ठीक ना? लड़कियों और लड़कों की संख्या माल लिए तो देखिए क्या बीजाएगा प्रश्णा नुसार देखिए दोनों को जोडएंगे दोनों को जोडएंगे लड़के और लड़कियों की संख्या का कुल कितना है 10 है तो यह पहला समीकन हो गया और फिर दूसरा condition दिया है कि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से ये लड़कों की संख्या से चार अधिक है लड़कों की संख्या अगर y है तो y में 4 जोड़ देंगे तो x की इल मतब लड़कियों की संख्या ग्यात हो जाएगी तो इस प्रकार ये समीकरन भना यहाँ, X-Y बराबर 4, तो समीकरन 2 बना, ठीना, तो यह हो गया, भीज गडिती है, रूप में हमने बना लिया इनको, X-Y बराबर 10, और X-Y बराबर 4, ठीना, अब इसके ग्राफी विधी से इनके हल ग्यात करना है, मतलब लड़कीों की संख्य और लड़कों की संख्या ग्यात करनी है तो पहले दिखते हैं समीकरण 1 से देखें समीकरण 1 से तो पहला समीकरण लिख लेते हैं x प्लस y बराबर 10 ठीक न? तो इससे हम y कमाण परच्छांत तक कर लें तो x बराबर 10-y अब इसमें y कमाण रखेंगे तो x कमाण ग्यात हुचा रहेगा तो देखें इसके बगल में बॉक्स बनाते हैं x, y ठीक न? तो y कमाण कितना रख लें? अगर देखें y कमाण अगर 1 रखेंगे तो 10 में से ग्या 9 आया ठीक न? अगर 2 रखेंगे तो 8 आएगा 3 रखेंगे तो 7 आएगा ठीक न? इसलिए हम लोग y कमाण 4 रख लेते हैं y कमाण 4 रखने पर तो y कमाण 4 रखेंगे तो क्या प्राप्त हैगा? 10 माइनस 4 बराबर 6 प्राप्त हुआ तो यह हुआ 6 और 4 तिमान पर इसी प्रकार y बराबर 5 रखने पर तो 5 रखेंगे तो यह गा 10 माइनस 5 बराबर 5 तो यह हो गया 5 पर 5 प्राप्त हो गया इसी प्रकार y बराबर 6 रखने पर तो यह गा 6 तो यह हो गया 4 तो यह कमाण 4 आया y के 6 माण पर 6 रखने पर 4 आया इस प्रकार इसका बना लिया, अब समीकरण 2 से लिखते हैं, तो लिखेंगे समीकरण 2 से, तो दूसरा समीकरण है, इसको लिख लेते हैं, X-Y बराबर 4, तो Y को पक्छान तक कर लेते हैं, तो यह जाएगा Y 4 प्लस Y, अब इसके लिए box बना लेते हैं, तेरा X, यह Y, यह हो ग तो y कमान रखते हैं, तो देखे y कमान कितना रख लेते हैं, y कमान y बराबर 0 रख लेते हैं, 0 पर 4 आएगा, तो y बराबर सुन्दे रखने पर, पर तो यह आगा यक्स बराबर 4 प्लस सुनने बराबर यह 4 आया इसी प्रकार y बराबर 1 रखने पर एक रखने पर तो यह आगा यक्स बराबर 4 प्लस 1 बराबर 5 तो इस पर देख इसको लिख ले पें सुनने पर यह 4 आया यह 5 आया एक पर थिना इसी प्रकार 1 मान और रख लेंगे तो y बराबर यह रख लेते हैं y बराबर 2 रखने पर तो यह आया y axis बराबर 4 प्लस 2 बराबर 6 तो यहां रख लेते हैं y का मान 2 आया yden 5 के 6 मान पर तो इस पकार नों इसको हम दोनों को graph पर दिखाएंगे तो इसका हल ग्यात खो जाएगा तो अब इसको मिटा लेते हैं और इसको हम यहाँ लिख लेते हैं तो देखें यह वाला केतना था x, y यहाँ 4, 5, 6 और यह 6, 5, 4 और इसका समिकन भी लिख लेते हैं यही पर तो पहला समिकन से था तो यह जाए x प्लस y बराबर 10 और इस वाले का क्या था यह है x माइनस y बराबर 4 ठीक ना, अब इसको मिटा लेते हैं यह रहा y अक्च यह y देस ठीक ना, और यह रहा x अक्च यक्स अक्च छे हिस लेते हैं इधर सुनने, एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, ठीक ना, यहाँ पर लिख लेते हैं यहाँ पर माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, देखें इसमें कहीं भी माइनस नहीं दिया है, इसने माइनस वाला ज्यादा ज़रूत नहीं लिखने का, तो माइनस 4 तक ही लिख दे रहे हैं यह 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह जाएगा, माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, और माइनस 4, तो इसमें दिखाते हैं यक्स कमान 6 और वाई कमान 4, यक्स कमान 6, वाई कमान यह 4, तो यह रहा ठीक ना, फिर 5, 5, यह 5, यह 5, यह 5, इस पर लिख लेते हैं यहाँ पर, यह है 6, 4, और यह है 5, 5, ठीक ना, हाँ, ठीक है, अब 4, 6, यह रहा 4, यह रहा 6, यह हो गया, तीन बिंदू प्राप्त हो गया, ठीक ना, इस स्केल से हिचेंगे, तो बिल्कुल सिधी रेखा आएगी, तो मैं इसको हिच देता हूँ, तो यह हो गया, ठीक ना, इस पर ग्राफ हिच लेते हैं, समिकरन लिख दें सी पर, तो यह हो गया, यक्स प्लस Y बराबर 10, ठीक ना, और इस वाले का है, देखें, यक्स कमान 4, और Y कमान सुनने, तो यह यहीं पर रहेगा, तो यह लिख सकते हैं, चार सुनने, फिर यक्स कमान 5 और 1, तो यह रहा 5 और यह रहा 1, तो यह 5 और 1, 6 दो, 6 दो, तो यह गया, 6 दो, ठीक ना, तो इसको मिलाएंगे, एक सीधी रेखा बनेगी, इस पर समिकर्ण लिख देते हैं, इसका, यक्स माइनस Y बडाबर 4, तो देखें, जहां यह दोनों रेखाएं, परतिछेत की हैं, वहीं पर इसका समिकर्ण का, इसका हल हो जाएगा, देखें, यह बिंदू है, इसको जड़ाएंगे, यक्स अक्ष पर, और यह Y अक्ष पर, इसका मतलब यह आया, साथ और तीन, ठीक ना, तो देखते हैं, लिखते हैं इसको, ग्राफ से, यह, इस पश्ट है कि, दोनों रेखाएं, दोनों रेखाएं, साथ तीन, पर, एक दुसरे को, एक दुसरे को, प्रतिछेद, कर रही हैं, अतह, यक्ष बराबर साथ, और Y बराबर तीन हो जाएगा, तो इसमें यक्ष क्या लिए थे, लड़कियों की संख्या, तो जाएगा अतह, यहां इसलिए अतह, लड़कियों की संख्या, लड़कियों की संख्या, यक्ष बराबर यह जाएगा, साथ है, तो साथ हो गया, एवं, लड़कियों की संख्या, लड़कियों की संख्या बराबर तीन, तो इस पकार प्रस्ट नमबर पहले का पहला भाग हो गया, अब दुसरा भाग देखते है, तो अब प्रस्ट नमबर एक का दुसरा देखते है, इसमें लिखा है, पांच पैंसिल तथा साथ कलमों का कुल मूले पचास रुपे है, जबकि साथ पैंसिल तथा पांच कलमों क कुल मुल्य 46 रुपय है एक पैंसिल का मुल्य तथा एक कलम का मुल्य ग्यानत कीजिए तो देखते है इसमें तो लिखते है माना माना एक पैंसिल का मुल्य एक पैंसिल का मुल्य X रुपया एवाम एक कलम का मुल्य Y रुपया ठीक न? तो प्रस्णा नुसार क्या हो जाएगा? देखे इसमें पहले वाले कंडिशन में दिया है पांच पैंसिल एक पैंसिल का मुल्य एक्स रुपया तो पांच पैंसिल का मुल्य पांच एक्स एवाम साथ कलम एक कलम का मुल्य वाई रुपया तो साथ कलम का मुल्य साथ वाई और इन दोनों का कुल मूल कितना? 50 रुपे में ये दोनों चीज खरीदी गई है तो समीकरण एक प्राप्त हो गया इसी प्रकार अगले कंडिशन में दिया है 7 पैंसिल तो इस प्रकार ये 7 यक्स जाएगा और फिर 5 कलम ते उजाएगा 5 वाही तो इन दोनों को कितना में खएदा? 46 रुपे में तो ये 46 तो ये समीकरण 2 ठीक न? तो ये हो गया बीजगरती है निरूपन हो गया अब ग्राफिके निरूपन देखते हैं तो देखें समीकरण एक से ले लेते हैं तो समीकरण एक से तो समिकन एक पहले लिख लेते हैं हम लोग 5x प्लस 7y बराबर 50 तो इसमें 7y को पक्षांत कर लेते हैं तियों जगा 5x बराबर 50-7y ठीना इसको इधर पक्षांत कर दिये तो x बराबर 50-7y बटे 5 ठीना तो यहाँ पे एक बॉक्स बना लेंगे तो हम यहाँ एक तरफ किनारे बना लेते हैं ठीना हमको गराब बनाना होगा तो यहाँ बना लेते हैं यहाँ देख लेते हैं x यह y ठीक ना तो इसमें देखें y का ऐसा मान ग्यात करेंगे और कोसिस करेंगे कि जब इसको हल करें तो यह 5 से पूरी तरब विभाजित हो जाए ठीक न? तो देखे इस परकार कुछ संक्या लेते हैं देखे अगर y बराबर सुनने ले लेते हैं ठीक न? तो y बराबर सुनने रखने पर यह पत पुरा समाप्त हो जाएगा तो 50 बराबर 5 बचेगा जो 5 से पूरी तरब विभाजित होता है इसलिए हम y बराबर सुनने रखने पर तो देखे आएगा यक्स बराबर 50 माइनस 7 गुड़े सुनने बराबर 5 ठीक न? तो यह पत पुरा सुनने हो जाएगा तो जाएगा 50 माइनस सुनने बराबर 5 तो यक्स कमान 10 पराब्त हो गया तो देखें यहां रख लेते हैं y कमान सुनने तो यक्स कमान 10 पराब्त हो गया है ठीक न? इसको आप लोग यहीं बॉक्स बनाएगा ठीक न? मुझे मिटा के पुरा ग्राफ बनाना इसलिए मैं एक तरब किनारे रख लिया हूँ तो इसमें yक्स कमान 10 पराब्त हो गया ठीक न? यह समिकन भी हम लिख देते हैं वहाँ पर 5 x प्लस 7 y बराबर 50 ठीक न? अब इसमें y का दूसरा मान क्या रखा जाए? देखिए y कमान अगर हम यहाँ 5 रख दें y कमान 5 तो 7 पचे 35 ठीक न? पचास में अगर 35 गया तो 15 आएगा जो 15 पांच से पूर्णतर बिभाजित है इसलिए y बराबर 5 रखते हैं लिखते हैं y बराबर 5 रखने पर तो y बराबर 5 रखेंगे तो देखिए क्या हल होगा? x क्या मान आएगा? तो 50 माइनस 7 गुड़े 5 बटे 5 तो यह हो जाएगा 50 माइनस 35 बटे 5 50 में 35 गया 15 बटे 5 तो हल हो गया तो 5 एककम 5 क्याई 15 इस प्रकार x बराबर 3 प्राप्ट हुआ तो रख लेते हैं y कमान 5 तो x कमान 3 प्राप्ट हुआ ठेक ना? इसी प्रकार y कमान और अगर खोजें तो यहाँ पर y कमान अगर 10 रख दें तब भी ये 5 से जो हल करने पर जो तो देखें रखते हैं इसमें x बराबर 50 माइनस 7 गुड़े 10 बटे 5 तो देखें 50 माइनस 70 बटे 5 पचास में 70 गया तो माइनस 20 बटे 5 5 एककम 5 तो x बराबर पचार माइनस 4 आया ठीक ना देखें इस प्रकार कोई भी संख्या रखेगा हम तो यहाँ सुनने और 5 और 10 रखें हैं इसके लाबर भी कोई मान रखेंगे तो यह क्या नब भिंड में आएगा इसको दसम्लों में आएगा तो दसम्लों में संख्या रेखा पर दिखाने तो x कमान माइनस 4 प्राप्ट हो गया ठीक ना अब इसी प्रकार समीकरण 2 को भी लिख लेते हैं तो लिखते हैं समीकरण 2 से तो दूसरा समीकरण यह रहा इसको नोट कर लेते हैं देखे 7x प्लस 5y बराबर 46 इसमें हम y को पक्षांत कर लेते हैं तो यह प्राप्ट जगा 7x बराबर 46 माइनस 5y ठीक ना 7 को नीशे पक्षांत करेंगे तो x बराबर 46 माइनस 5y बटे 7 अब देखे y का ऐसा मान रखेंगे कि इसको हल करने के बाद 7 से पूरी तरह कट जाए ठीक ना तो देखें क्या-क्या रखते हैं तो यहां मान रख लेते हैं x y और यह समिकन कोन है समिकन भी लिख देते हैं यह रहा 7x प्लस 5y बराबर 46 ठीक ना तो y y कमान रखते हैं अब हम लोग यहाँ पर देखे y कमान अगर 5 रखा जाए ठीक ना 5 पचे 25 46 में 25 गया तो 21 जो 7 से पूरी तरह विभाजित है अतर y बराबर 5 रखने पर तो y कमान 5 रखते हैं यहाँ पर तो देखे y बराबर 46 माइनस 5 गुडे 5 बटे 7 तो 46 माइनस 25 बटे 7 46 में 25 गया तो 21 बटे 7 तो 7 एक कम 7 रेक 21 तो इस प्रकार x कमान 3 प्राप्थ हो गया अब देखे इस प्रकार y कमान और अगर खोजा जाए यहाँ पर 1 रखने पर minus 1 रखने पर 2 रखने पर minus 2 तो minus 2 अगर रखेंगे तो 7 से बिवाइत हो जाएगा तो देखे रखते हैं यहाँ पर y बराबर minus 2 रखने पर तो minus 2 रखते हैं यहाँ पर देखे यक्स बराबर 46 माइनस 5 गुड़े minus 2 बटे 7 46 पांच दूनी 10 दो माइनस मिलकर प्लस ठीना दो माइनस का प्लस रखने हैं तो 46 दर 56 बटे 7 तो 7 एक कम 7 अठे 56 तो यह 8 माना गया तो y कमान पले 5 वाला भी रख लेते हैं y कमान 5 तो yक्स कमान 3 प्राप्थ हुआ है इसी प्रकार y कमान माइनस 2 पर yक्स कमान 8 प्राप्थ हुआ ठीना एक और मान रख लेते हैं तो इस पर y कमान 12 रखने पर पुरी तरह विभाजित हो रही है ठीक ना तो y कमान 12 रखने पर रखने पर तो देख क्या आता है चलिए एक और बचा इसी को यह लिख लेते हैं यक्स बराबर 46 माइनस 5 गुड़े 12 बटे 7 तो यह हो गया 46 माइनस 12 पंचे 60 बटे 7 देख क्या आता है इसमें तो 46 और 60 60 में 46 गया तो 46 चार पचास 14 आ रहा है माइनस 14 आ रहा है देखिए तो माइनस 14 बटे 7 तो इसको काटेंगे तो माइनस 2 प्राप्त हो जाएगा ठीक ना तो यहां लिख लेते हैं 12 पर माइनस 2 प्राप्त हो रहा है ठीक ना तो इसमेकार इसको हल कर लिया आप graph पर इसको दिखाते हैं देखें इसका मान घ्यात हो जाएगा ठीज ने एक pencil का मूल और एक कलम का मूल घ्यात हो जाएगा तो इसको देखते हैं अब एक graph ही चलेते इस पर माइनस में सबसे दी केवल माइनस टू ही है इसलिए माइनस वाला ज्यादा जरूत नहीं है यहां लिख लेते हैं इसमें और वाई कमान ज्यादा ज्यादा बारह है और दस्ठी न तो y कमांद 12 13 तक लेंगे तो यह लिखलिया है यहां से लिखलेते हैं त्य हो गया x dash x arch y arch यह y arch थीक नगे तियहाँ सुरू करते हैं जीरो, यक्स कमान ज्यादा ज्यादा सबस्द एक आठ है, ठीक न, दस है, तो बारह तेरह तक ले लेंगे इसको भी, एक, दो, तेन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, इधर ले ले लेते हैं माइनस में, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, और माइनस चार, इधर ले लेते हैं माइनस वन, माइनस टू, माइनस त्री, और माइनस फोर, इधर ले ले लेते हैं, वान, टू, थ्री, फोर, फाइब, सेक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, 10 के बाद 11 12 भी है 11 और ये रा 12 ये य अक्च ठेक ना आब इसको दिखाते हैं देखे सबसे पहले पहला समिकने था ठेक न तो इस पर 1 कमान 10 और y का मान सुनने है, तो x का मान ये 10 और y का मान सुनने मतलब यह यहीं रहेगा, तो यह हो गया, यहाँ पर बिंदू लगा लेते हैं, और इसको लिख लेते हैं, यह 10 और सुनने, ठीना, x के मान को पहले लिखते हैं, और y के मान को बाद में, इसको बोलते हैं, इस बिंदू का ये निर्देशांख है ठीक ना तो निर्देशांख लिख लिए हमने इसको दस और सुने और इसमें तीन पाँच मतलब यक्स कमान तीन और वाई कमान पाँच तो इसको लिख लिएते हैं तो यह आया ठीक ना तीन और पाँच यह बिंदू तीन और पाँच हुआ फिर इसी प्रकार माइनस चार और दस तो माइनस चार यह रहा और दस उपर ठीना तो देख इसको मिटाना पढ़ रहा है इसको मिटा लेते हैं ठीना तो यह माइनस चार पर यह दस है आप लोग इस scale से बनाएएगा अच्छे से scale और pencil से विलकुल सीधा आएगा देखें ये हो गया minus 4 और 10 ठीक ना इसको आप scale लगा के सीधे हीच हैंगे तो इस सीधी रेखा प्राप्त हो जाएगी तो इसको हीच लेते हैं देखें मेरा थोड़ा आगे पीछे हो सकता है ये और ये तो ये हो गया एक रेखा प्राप्त हो गई और इसका जो भी समिकन है इस रेखा पर लिख देते हैं तो ये रहा 5x यहां लिख देते हैं 5x प्लस 7y बराबर 50 ठीक ना इसी प्रकार अब उसको भी दिखाते हैं ते रहा यक्स कमान 3 और 5 तो यक्स कमान 3 और 5 तीन रहा ये ये 5 यह यही बिंदू ही है यह उभेनिस्ट बिंदू हो गया तीन और 5 इसी प्रकार ये x कमान 8 ये रहा और y कमान माइनस 2 ती रहा माइनस 2 ठीक ना तो ये आ जाएगा 8 माइनस 2 और ये इसमें फिर x कमान माइनस 2 पर 12 तो x कमान 2 पर 12 तो लिखता है यहाँ पर ये लगभग यहाँ पर जाएगा तो ये हो गया माइनस 2 और 12 ठीना इससे मिलता हूँ एक सिधी रेखा ही चेंगे तो देखे ही चे लेते हैं इसको देखे ये रेखा रहा है थी ना यहाँ परतिछेद किया है तो परतिछेद बिंदू ये प्राफ्ट हो गया है इससी पर इसका समीकर्ण लिख लेते हैं ये है 7 x प्लस 5y बराबर 46 देखे इस ग्राफ्ट से ये इस प्राफ्ट हो जा रहा है कि दोनों रेखाएं इस बिंदू पर प्रतिछेद कर रही है इस प्रकार इसका ये हल हो गया ये x बराबर 3 और y बराबर 5 ग्यात हो गया इसको लिख लेते हैं देखे चूंकि ग्राफ्ट से इस पस्ट है कि इस पस्ट है कि दोनों रेखाएं दोनों रेखाएं तीन पांच पर प्रतिछेद कर रही है अतह यक्स बराबर 3 और y बराबर 5 तो लिख लेंगे अतह एक पैंसिल का मूल ले एक पैंसिल का मूल ले तिन रुपिया ये वाम एक कलम का मूल ले पांच रुपिया ठीना ये प्राफ्ट हो गया ठीना इसे बाब प्रस नमबर एक के दोनों भाग हो गए अब प्रस नमबर दो देखते हैं अब देखे प्रस नमबर दो में है अनुपातों A1 बटे A2 B1 बटे B2 और C1 बटे C2 की तुलना कर ग्यात कीजिये कि निम्न समिकरन यूगम द्वारा निरूपित रेखाएं एक बिंदू पर प्रतिछेट करती हैं समांतर हैं अथवा समपाती हैं तो देखे इसको हल करते हैं तो प्रश्च नमबर दो देखते हैं इसमें प्रश्च नमबर दो का पहला लिखा है 5X-4Y प्लस 8 बरावर सुने और लिखा है 7X-6Y-9 बरावर सुने इसमें आपको देखे ग्यात करना कि आपकी यई रेखाएं क्या परतिछेट करेंगे कि सम्हांतर होंगी या समपाती हो इसके लिए फ़रस हम बता देते हैं आपको देखे ये हैं दो रेखी समिकरन ले रेखते हैं A1 यक्स प्लस B1Y प्लस C1 बराबर सुन्ने ये दो चरवाला रेखिक समिकरन है इसी प्रकार एक दूसा रेखिक समिकरन A2 x plus B2 y plus C2 बराबर सुनने ठी हो गया दो चरो वाला दो चरो मतलब इसमें x और y है कोई भी एक दो चरो होगा इसमें ठी हना दो चरो वाला रेखिक समिकरन है क्योंकि हर चर का घात दिखिये 1 है ठी हना x की घात 1 y की घात 1 एक लिखाने जाता है इसलिए ये रेखिक समिकरन है अगर इसी प्रकार घात 2 होता तो लिखते 2 घात समिकरन है तो इसलिए 2 चरो वाला है और रेखिक समिकरन है क्योंकि इनका घात 1 है ठी हना तो ऐसे समिकरन जिनका घात 1 हो उसको रेखिक समिकरन बोलते है ठीक ना और रेखिक यूगम बोलते हैं यूगम इसलिए है क्योंकि इसमें दो समीकरण है ठीक ना तो कोई भी दो ची होती है तो इसको पियर बोलते हैं या यूगम बोलते हैं ठीक ना इसलिए बोलते हैं दो चरवाला रेखिक समीकरण के यूगम इस पार्ट में कभी भी कोई कोश्चन आगा उसमें दो सम्मिकन ही हमेशा प्राप्त होंगे तो इसके लिए देखे सबसे पहला कंडिशन होता है तो देखे अगर A1 बटे A2 बराबर नहीं हो B1 बटे B2 के ठिक ना अगर यह कंडिशन है तो पहला क्या होगा परतिछेत रेखाएं होंगी परतिछेत रेखाएं मतलब यह दोनों रेखाएं एक दुसरे को परतिछेत करेंगी और दुसरा इसका अदूतिय हल होगा अदूतिय हल मतलब केवल एक हल प्राप्थ होगा ठीक न? और थर्ड यदि किसी भी समीकर्ण का हल प्राप्थ होता है तो उसको बहुते हैं संगत है तो इसको संगत और रहाँ इस प्रकार प्रतिछेत करेंगे दूसरे को कहीं भी मतलब यह काटेंगे जरूर यह ठीक न? इसी प्रकार सिकेंड है A1 बटे A2 बराबर B1 बटे B2 बराबर C1 बटे C2 है न? जब तीरों नुपात आपस में बराबर हो तो इसको में लिखेंगे संपाती रेखाएं ठीक न? संपाती का मतलब एक रेखा पर दूसरी रेखा ओबरलेफ हो जाए ठीक न? इस प्रकार जैसे एक रेखा यह है इसी पर एक दूसरी रेखा भी आ जाए तो रेखाओं के बारे मोगा संपाती रेखाएं हल किस प्रकार का आगात लिखेंगे अपरिमित रूप से अनेक हल और थर्ड अगर हल प्राप्त हो रहा है अगर इस प्रकार के समी करनों का तो उसको संगत बूलते हैं तो यह हो गया संगत ठीना? और थर्ड में होता है एक इस्तितिया और होती है A1 बटे A2 बराबर B1 बटे B2 बराबर नहीं हो C1 बटे C2 से तो इसमें क्या हो एक किस प्रकार की रेखाएं होंगी तो लिखेंगे एक दुसरे की यह समानतर रेखाएं प्राप्त होंगी समानतर रेखाएं ठीना? तो समानतर मतलब एक दूसरे का ऐसे समानतर यह रेखा है तो इसी की समानतर एक यहां भी प्राप्त होगा ऐसे यह हो गया समानतर थी ना, समानतर का मतलब ऐसी रेखा है जो एक दूसरे को कहीं भी आपस में परतिछेद न करें second condition है मतलब second है अगर इसके हल देखें से कोई हल नहीं प्राप्त होगा तो लिखेंगे कोई हल कोई हल नहीं होगा ठीना और थार्ड में है अगर इसका हल प्राप्त नहीं हो रहा है तो इसको बोते असंगत ठीना देखें ये बिंदू ये रेखाएं एक बिंदू पर परतिछेद किया, इस पकार अदूती हल, मतलब एक हल पराप्त हुआ, ये रेखाएं पूरी तरह एक की उपर एक चली गई, इसलिए अनेक हल पराप्त हुआ, ये रेखाएं कहीं भी आपस में परतिछेद नहीं किया, इसलिए कोई हल नहीं पराप्त हुआ, ठीना और जिनका हल प्राप्त होता है उनको संगत बोलते हैं और जिसका हल प्राप्त नहीं होता उसको असंगत बोलते हैं ठीना और इस वाले पहले प्रस्ट में लिखा था कि कौन सी पहला वाला condition पता करना है कि परतिछेद रेखाए हैं, कि समपाती रेखाए हैं या समानतर रेखाए हैं, ठीना तो इनको भी हम चेक करते हैं, इसमें देखें A1, A2 पहले लिख लेते हैं क्या क्या है, देखें इसक जो भी प्राप्त हो रहा हम इसको लिख लेते हैं, A1 बराबर 5, B1 बराबर माइनस 4, और C1 बराबर 8, इसी प्रकार A2 बराबर 7, B2 बराबर 6, और C2 बराबर माइनस 9, पहले A1 बटे A2 चेक करेंगे, A1 बराबर 5 बराबर 7, और B1 बराबर B2, B1 बराबर माइनस 4 बराबर 6, तो यह हो गया 2 दुनी 4, 2 तियाई 6, इसका मतला माइनस 2 बराबर 3 प्राप्त हुआ, ठीक न? अब देखें A1 बटे A2 पांच बटे 7 है और B1 बटे B2 माइनस 2 बटे 3 देखें ये दोनों बराबर तो नहीं आए ठीक न? अगर ये बराबर नहीं आए तो ये पहला कंडिशन आ गया तो लिखेंगे चू के A1 बटे A2 बराबर नहीं है B1 बटे B2 अतह प्रतिछेद रिखाएं होंगे ठीक न? तो ये पहला भाग हो गया इसी प्रकार दूसरे भाग को चेक करेंगे देखेंगे सिकन भाग लिख लेते हैं यहीं पर इसमें लिखा है 9X प्लस 3Y प्लस 12 बराबर सुन्य और 18X प्लस 6Y प्लस 24 बराबर सुन्य ठीक न? तो इसको चेक कर लेते हैं इसमें लिखते हैं A1 क्या है? तो लिखेंगे A1 बराबर 9, B1 बराबर 3, C1 बराबर 12 इसी प्रकार A2 बराबर 18, B2 बराबर 6 और C2 बराबर 24 ठीक न? बराबर A2 चेक करते हैं क्या है? देखें A1 बराबर A2 बराबर 9 बराबर 18 ये कर जाएगा 9 एक कम 9 दुनी 18 तो ये आगया 1 बराबर 2 इसी प्रकार B1 बराबर B2 चेक करेंगे तो क्या हैगा 3 बराबर 6 तो 3 बराबर 6 मतलब 3 एक कम 3 दुनी 6 बराबर 1 बराबर 2 फिर C1 देखें ये दोनों अगर बराबर आ रहे हैं ठीक न? तो हम C1 बराबर C2 भी चेक करते हैं C1 बराबर C2 क्या हो गया 12 बराबर 24 ठीक न? देखें चूकि 3 एक बराबर 2 एक बराबर 2 और इसका भी एक बराबर 2 आ गया चुकि तीनों पाथ बराबर है लिख लेता है यहां पर चुकि A1 बटे 2 बराबर B1 बटे B2 बराबर C1 बटे C2 तो देखें तिसरा यह वाला दूसरा कंडिशन हो गया तो समपाती रहाएं होंगी तो लिख लेंगे अतह समपाती रहाएं होंगी यह हो गया दूसरा भाग, अब तिसरा भाग भी देख लेते हैं फ्रस नमबर दूसरे का तिसरा भाग है 6x-3y-10 बराबर सुन्य फिर 2x-y-9 बराबर सुन्य इसको चेक करते हैं इसी प्रकार देखे, इसको सबसे तुलना करेंगे तो देखे, a1, b1, c1 इसी प्रकार a2, b2, c2 तो देखे, क्या प्राप्थ हुआ हमको a1 बराबर 6, b1 बराबर minus 3 c1 बराबर 10 इसी प्रकार a2 बराबर 2 b2 बराबर minus 1 और c2 बराबर नो प्राप्थ हुआ तो देखे इसमें A1 बटे 2 कितना है A1 बटे A2 बराबर 6 बटे 2 तो एक कम 2 तियाई 6 मतलब 3 बटे 1 प्राप्त हुआ इसी प्रकार B1 बटे B2 बराबर माइनस 3 बटे माइनस 1 इसका मतलब या 3 या 3 बटे 1 प्राप्त हुआ और C1 बटे C2 क्या है देखें यहां है 10 बटे 9 इसका मतलब यह देखें यह दोनों उपाद 3 बटे 1 आ रहा है मगर यह बराबर नहीं है तो इसी को लिखेंगे 2 कि A1 बटे A2 बराबर B1 बटे B2 बराबर नहीं है C1 बटे C2 इस हिसाब से तिसरी स्थिती प्राप्त हो गई और तिसरी स्थिती में है समानतर रेखाएं होंगी ठीक ना तो इस प्राप्त नमबर 2 के 3 भाग हो गए अब प्राप्त नमबर 3 देखेंगे अब देखें प्राप्त नमबर 3 में है अनुपातों A1 बटे A2, B1 बटे B2 और C1 बटे C2 की तुलना कर ग्यात कीजिए कि निम्ने रेखिक समिकर्णों के यूग में संगत हैं या असंगत हैं ठीक ना तो प्राप्त नमबर 3 देखते हैं का पहला भाग ये लिखा है 3X प्लस 2Y बराबर 5 2X माइनस 3Y बराबर 7 तो इसमें A1, A2 इसको देखते हैं क्या है तो लिखेंगे यहाँ देखें A1 क्या है 3 B1 क्या है 2 और C1 5 A2 2 B2 माइनस 3 और C2 ये 7 तो इसमें A1 बटे 2 चेक करते हैं तो ये हैं 3 बटे 2 फिर B1 बटे B2 2 बटे माइनस 3 है ना मतलब ये माइनस 2 बटे 3 तो ये शुरू में ये दोनों नुपात बराबर नहीं है ठीक ना C1 बटे C2 भी लिख लेते हैं ये आया 5 बटे 7 अब चुकि ये दोनों बराबर नहीं है तो C1 बटे C2 को निकानने की भी जरूत नहीं थे ठीक ना तो इसमें देखें बराबर नहीं है तो लिखेंगे चुकि A1 बटे A2 बराबर नहीं है B1 बराबर नहीं है तो इसमें परतिशेत रेखाएं प्राप्त होंगी इसमें अदूती हल होगा और चुकि हल प्राप्त हो रहा है तो लिखेंगे अतर पुरा लिख लेते हैं रेखिक समी करणों के योगम संगत होंगे संगत होगा ठीक न तो ये पहला भाग हो गया ठीक अब पहला दूसरा भाग देखते हैं इसका यहां घ्याद कर लेते हैं दूसरा भाग देखें दूसरे भाग में क्या है देखें, 2x-3y बराबर 8 4x-6y बराबर 9 इसमें a1, a2 परले खुज लेते हैं, क्या चीज़ है इसमें a1 बराबर 2 b1 बराबर minus 3 c1 बराबर 8 इसी पकार a2 बराबर 4 b2 बराबर minus 6 और c2 बराबर 9 है तो इसमें हम a1 बटे a2 चेक कर लेते हैं a1 बटे a2 2 बटे 4 तो कारतने के बाद प्राप्थ हुआ 1 बटे 2 हो गया और इसमें फिर b1 बटे b2 क्या है तो यह हो गया minus 3 बटे minus 6 तो यह हो गया minus minus cancel 3 एककम 3 दो नीचे यह हो गया 1 बटे 2 इसी पकार c1 बटे c2 बराबर 8 बटे 9 तो देखेंगे यह दोनों उनुपात बराबर है 1 बटे 2 1 बटे 2 मगर यह बराबर नहीं है तो लिकेंगे चूँ की a1 बटे 2 बराबर है b1 बटे b2 मगर बराबर नहीं है c1 बटे c2 अतर रेखिक समी करनों के यूगम देखेंगे बराबर नहीं है इसका मतलब यह रेखाएं समानतर रेखाएं होंगी ठीक ना और चूँ की समानतर है तो कोई हल नहीं होता और जिस समी करनों के कोई हल नहीं होते उसे असंगत बोलते है तो असंगत होंगे ठीक ना तो दूसरा भाग समाप्त हो गया तिसरा भाग देखते हैं अब प्रस्ट नबर 3 का तिसरा देखते हैं अब इसमें लिखा है 3 बटे 2x प्लस 5 बटे 3y बराबर 7 और दूसरा दिया है 9x माइनस 10y बराबर 14 इसमें a1, a2 कितना क्या ची है यहां लिख लेते हैं यहां a1 बराबर 3 बटे 2 b1 बराबर 5 बटे 3 और c1 बराबर 7 इसी प्रकार a2 बराबर 9 b2 बराबर माइनस 10 और c2 बराबर 14 इसमें a1 बराबर 2 प्राप्त करते हैं a1 बराबर a2 देखें a1 में 3 बटे 2 हो गया और यह main बटा हो गया फिर a2 लिखेंगे 9 ठीड़ न a1 का पुराबान बटे में है भिन्न में है तो 3 बटे 2 और यह main बटा हो गया और यह 9 देखें बटे के उपर अगर भिन्न होता है तो यह 2 नीचे चलाता है ठीड़ जाएगा 3 बटे 9 गुड़े 2 ठीड़ न दो नीचे चलाता है तो 3 एक कम 3 3 द्रिकाई 9 1 बटे 6 हो गया इसी प्रकार यह B1 बटे B2 भी देख लेते हैं B1 बटे B2 बराबर देखे B1 क्या है 5 बटे 3 मिन बटा माइनस 10 इसको हल करते हैं देखे 5 बटे बटे के उपर में भिन्न में है इसलिए 3 नीचे चलाता है तो जगा माइनस 10 गुड़े 3 तो 5 एक कम 5 5 दुनी 10 इस प्रकार 1 बटे माइनस 6 ठीड़ न देखे ये अनुपाथी बराबर नहीं आए है एक बटे 6 एक बटे 6 है जरूर मगर एक रिनात्मक में दिया हुआ है इसलिए दोनों बराबर नहीं हुए इस प्रकार C1 बटे C2 भी चेक करने के बजरूत नहीं है चुकि यही दोनों बराबर नहीं आए है तो लिख सकते हैं चुकि A1 बटे A2 बराबर नहीं है B1 बराबर नहीं है तो इसका अदूतिय हल होगा मतलब रेखाएं एक दूसरे को परतिछेत करेंगी चुकि अदूतिय हल है कोई हल ग्यात हो रहा है इसलिए अता रेखिक समी करनों के यूगम संगत होंगे ठीक न तो यह हो गया थर्ट भाग हो गया आप चौथा भाग देख लेते हैं यहीं पर तो चौथा भाग में क्या है लिखा है 5X माइनस 3Y बराबर 11 माइनस 10X प्लस 6Y बराबर माइनस 22 तो देखे इसको इसमें देखते हैं यहाँ A1 क्या है? 5 B1 क्या है? माइनस 3 और C1 क्या है? 11 इसी प्रकार A2 बराबर माइनस 10 B2 बराबर 6 और C2 बराबर माइनस 22 इसलिए A1 बटे 2 क्या प्राप्त होगा? 5 बराबर 5 बराबर माइनस 10 तो काटेंगे तो 5 एककम 5 दूनी 10 तो यहाँ गया माइनस 1 बराबर 2 फिर B1 बराबर 2 क्या है? B1 बराबर 2 माइनस 3 बराबर 6 3 एककम 3 3 दूनी 6 माइनस 1 बटे 2 फिर C1 बटे C2 देखते हैं तो यह लिखा 11 बटे माइनस 22 11 एककम 11 दूनी 22 माइनस 1 बटे 2 तो देखें इस 3 नुपात बराबर है माइनस 1 बटे 2 सम्में आया है तो लिखेंगे चू की A1 बटे A2 बराबर B1 बटे B2 बराबर C1 बटे C2 तो देखें अगर 3 नुपात बराबर आते हैं तो इसमें होता है रेखाएं सम्मपाती होंगी ठीना अब परिमित रूप से अनेक हल होंगे चू की अनेक हल है मतलब हल प्राप्त हो रहा है इसलिए इसको संगत बोलते है तो लिखेंगे अतर रेखिक समी कर्णों के यूग्म संगत होंगे ठीना तो चौथा भाग हो गया इसलिए पर एक अन्तिम भाग बचा उसको भी देख लेते हैं पांच में में लिखा है चार भटे 3 X 2 Y बराबर 8 और 2 X 3 Y बराबर 12 तो इसमें A1, A2 पहले लिख लेते हैं यहां लिखा है यहां A1 भटे A2 बराबर पहले A1, A2 लिख लेते हैं तो लिखते हैं यहां पर देखें यहां लिखेंगे यहां A1 बराबर 4 बटे 3, B1 बराबर 2 और C1 बराबर 8 जिसी प्रकार A2 बराबर 2, B2 बराबर 3 और C2 बराबर 12 इसमें लिखते हैं A1 बटे 2 क्या है? A1 बटे 2 बराबर 4 बटे 3 और main बटा यह 2 हो गया ठीक न? तो इसको हल करेंगे तो देखें बटे के उपर यह भिंड में है इसलिए 3 इधर चलाएगा तो इसको हल करेंगे 2 एक कम 2 दुनी 4 तो यह हो गया 2 बटे 3 इसे प्रकार B1 बटे B2 हो गया 2 बटे 3 ठीक न? 2 बटे 3 और C1 बटे C2 बराबर 8 बटे 12 तो यह 4 के पाणा से 4 दुनी 8 और 4 तियाई 12 तो देखें तीनों नुपात बराबर आ रहे हैं तो लिखेंगे चूंकि A1 बटे A2 बराबर है B1 बटे B2 बराबर है C1 बटे C2 तो देखें लिखेंगे अतर कि पहले वाली यही चोथा इस्ति ही आ गया अतर रेखेक समीकर्णों के यूगम संगत होंगे ठीक ना तो यह संगत हो गए अब देखें इसी प्रष्ट को एक और तरेके से किया आता है उसको भी बता देते हैं पांच मां देखें यह लिखा है 4 बटे 3 यक्स प्लस 2 वाई बराबर 8 देखें पहला सब यह लिखा हुआ है इसमें एक पद इसमें भिन्नात्मक है तो क्या करते हैं हम इसको सरल बदल लेते हैं सरल में कर लेते हैं तो हम इसको सरल करते हैं, देखे इसका लगूत्तम ले लेते हैं पहले, तो देखे इसको हल करने पर 4x प्लस 3 दूनी 6y और ये पूरे के बटे 3 हो जाएगा, थी ना, तो 3 दूनी 6 और बटे 3 हो गया, बराबर 8, थी ना, अब इसका 3 गुड़ा कर लेंगे, तो जाएगा 4x प ठीक ना, अब ये दूसा समिकण लिखावा है, देखे, 2x प्लस 3y बराबर 12, ठीक ना, देखे, अगर इस समिकण को मानक समिकण से तुलना किया जाए, तो देखे, इसमें मानक समिकण इस प्रकाल लिखाता है, a1x प्लस b1y प्लस c1 बराबर सुने, ठीक ना, और a2x प्लस b2y प्लस c2 बराबर सुने, तो अगर इस से हम तुलना करें, तो देखे, जो अचरपद है, देखे, मानक समिकण में अचरपद अंदर है, फिर बराबर सुने लिखा हुआ है, मगर इस वाले समिकण में देखे, ये अचरपद बाहर इदर बराबर 24 है, और ये बराबर 12 है, तो अगर इसको मानक सहमिकर्ण में बदलना चाहें तो हम पहले इसको 22 पक्षानता करेंगे तो यह आएगा 4x plus 6y minus 24 बराबर सुने और 2x plus 3y minus 12 बराबर सुने तो देखें अगर हम इसका भी a1 बटे a2 या अनुपातों की तुलना करें तो जो इसमें आंसर आया है वही आंसर इसमें भी आएगा ठीक ना तो इसको देख लेते हैं तो देखें यहाँ a1 कितना है 4 b1 कितना है 6 और c1 कितना है minus 24 और a2 बराबर 2 b2 बराबर 3 और c2 बराबर minus 12 अब इसका नुपात ग्याद करते हैं तो देखें a1 बटे a2 बराबर 4 बटे 2 2 एक कम 2, 2 दुनी 4 मतलब 2 बटे 1 आया इसी प्रकार b1 बटे b2 तो यह आया 6 बटे 3 तो 3 एक कम 3, 3 दुनी 6 तो यह आया 2 बटे 1 और c1 बटे c2 चेक करेंगे तो यह आया minus 24 बटे minus 12 तो 12 एक कम 12, 12 दुनी 24 तो इस प्रकार 2 बटे 1 देखें 3 नुपात बराबर आये पस इसको हल करते समय एक चीज क्याद रखिएगा कि अगर c1 दोनों समेकर्ण के c1 और c2 बराबर के होने चाहिए तो दाई तरफ ही हो या तो दोनों तरफ बाई तरफ ही होने चाहिए तो इसमे कोई फरक नहीं पड़ेगा देखें अगर इस तरफ भी है तब भी 24 बटे 12 करेंगे तो 2 ही आएगा और इसको अगर अंदर भी पक्षांतर किये तो ये भी अपना चीन बदल दिया और इभी इसने अपने चीन बदल दिया तो मानस 24 बटे मानस 12 करेंगे तब भी 2 बटे एक ही प्राप्त होगा ठीना तो चाहिए आप इस प्रस्ट को इस प्रकार करें चाहिए इस तरह से करें ठीना आंसर सेम होगा तो देखे तीनों नुपाद बरावर होने कारण अतर रेखी समिकर्णों के यूग में संगत होगे इस प्रकार प्रस्ट नमबर तीन के सभी भाग हो गए